हेलो फ्रेंड्स, आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं Geophysical logging क्या है और geophysical logging borehole में कैसे होती है और कितने प्रकार की होती है। तो सबसे पहले हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आह, तो अब हम बात करते हैं geophysical well log के बारे में। Geophysical well log की सहायता से अर्थ की सतह के नीचे जियोलॉजिकल डाटा कलेक्ट किया जाता है। तो geophysical well log का उपयोग ज़्यादातर oil, gas, ground water, mineral और geothermal exploration की जानकारी के लिए किए गए borehole में किया जाता है, जिससे कि लोगों की आवश्यकताओं की पूर्ति की जा सके, जो कि इकोनॉमिकली बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। तो अब हम बात करते हैं geophysical well logging करने से पहले किए गए अर्थ की सतह पर borehole में प्रूफ डेंसिटी को डालते हैं तो उसमें रेडियो एक्टिव सोर्स के थ्रू रे जैसे अल्फा, बीटा, गामा गुजारते हैं बॉटम टू टॉप तक। इसके बाद इसके रिफ्लेक्शन से डेंसिटी के द्वारा कंप्यूटर में ग्राफ प्लॉट होता है। इसके बाद हम इंटरप्रिटेशन कर लेते हैं। उसकी डेंसिटी से लिथोलॉजी और mineral का पता चलता है और जियोलॉजिकल डिस्टर्बेंस पता चल जाता है। ठीक उसी प्रकार sonic probe, electrical probe and deviation ETC प्रकार के होते हैं। Geophysical logging होती है इस प्रकार से, जो कि हर किसी प्रूफ की अपनी विशेषता होती है, जिससे borehole के थ्रू अर्थ का इंटरनल डाटा कलेक्ट हो जाता है। इस प्रकार geophysical well logging आजकल डिजिटल दुनिया के हिसाब से बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसका बहुत ही ज़्यादा यूज हो रहा है। तो ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी हमारे चैनल पर प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका सुरेंद्र सिंह।